आलसी तोता एक पेट पर दो तोता रहता था किट्टू और मिठो एक बहुत आलसी दुसरी बहुत चला था एक दिन समस्तर तोते ने देखा पेट की ज़र से एक पेट निकल गई जो पेट का सहारा नेका चौरती जा रही है आरे देखो हमारी पेट पर एक बेल उपन तरभा रही है चालो मिल करों से कार दे मुझी तुमारी सहय का चाहिए दोस्त मैं एक लिए इस बेल को नहीं कार सकता मैं बहुत थका हूं हम कार कार लेंगे जोरो कार लेंगे अगले दिन फिर से तो तेने मिठु को आबाज लगे मिठु मिठु देखो बेल तो दिन से दिन लंबी होती है आओ उसे कार दे कहीं सीकर आकर इसकी सहरे पुच्चो चोप पहुँझ जाएगे इतनी जल्दी क्या है कर लेंगे मिठु तुम बात को संचो अभी तो बेल लाजोगे मिठकर हम उसे कार सकते हैं अगर बड़ी हो गेई इसे कार ना पोहत मुश्किल होगा बात करते करते केहीं दिन निकल जाती है बेल पक्की हो गेई और तोता रोज मिठु को आबाज लगाई लेकिन मिठु कोई ना कोई बाहना बना कर डाल देता तोता आपनी बच्चो को लेकर एक उच्चे पेट पर जाने का मजबुरी हो गया क्योंकि उसे पता था मजबुर पेल साहरे सिकार आकर उसके बच्चे को ले सकते हैं मिठु मैं आपनी बच्चों को साथ उच्छे पेट पर रहना जा रहा हूँ क्या तुम भी चालोगे यहां रहना चुदो कित नहीं है तोता आलचे हने की बजे से काम पलपल डाल देता था इसी तरह एक दिन तोता का बच्चे पर सिकारे का नाजर पड़ा उन्हे मजबूत बेल पर जार कर मिठु के बच्चों को उठा लिया मिठु को आपको आपने आलचे पर्ण से बहुत पस्तावा आने बच्चे